अप्राहन में तीन साड़े तीन बजे के अंदर एक पूरा घटना करम घटित होता हुआ बताया जाता है जन्पध हात्रस के सिकंद्रा राओ के अंदर एक पूरा हाथसा घटित हुआ है वहाँ पर अस्थानिय आयुचकों ने एक भोले बाबा का कोई आयुजन अस्थानिय गाओं में उनके द्वारा सत्संग के आयुजन के माध्यम से किये जाते रहे हैं और अस्थानिय भक्तगण उस कारिक्रम में भाग लेते हैं उस समय जब मक्मंच ये कारिक्रम संपन हो चुका होता है तो बताते हैं कि जब सत्संग की प्रवचन करता वहां से मंच से उतर रहे थे तो उनकी तरफ अचानक भक्तों की भीड उन्हें छोने के लिए उधर जा रही थी और सिवादारों के दोरा रोकने पर यहादसा वहां पर घटित हुआ इस पूरे मामले की चांच के लिए हम लोगोंने एडिस्टनल डी जी आगरा कि अध्यक्स्ता में मंडला युक्तो अलीगड को सामिल करते वे एक टीम बना करके उन्हें अविलंब रिपोर्ट अपलब्द कराने के लिए कहा है गटना को देखते भी प्रदेश के मुख्य सचिव और डी जी पी वहीं पर कैम्प कर रहे हैं प्रदेश सरकार के तीन मंत्री चौधरी लक्षिमे नार्यन जे से संदीब सिंग जे से असी मरुन जे ये तीनों लोग वहाँ पर गटना स्थल पर ही कैम्प करके कहलों को उपचार आधी की विवस्था में लगी हुए हैं आधरी प्रदान मंत्री जी ने भी और आधरी ग्रह मंत्री जी ने भी इस गटना पर अपना गहरा दुख व्यक्त करते दे सोक संतप्त परीजनों की प्रती अपनी संबेदना ब्यक्त की है और भारत सरकार ने भी और राज्य सरकार ने भी मिर्तक के परीजन को दो दो लाक रुपे की और गंभी रुप से गायल परिवारों की नागरिकों की विली भी पचास फिजाज जार रुपे की साहिता की गोशना की है राज्य सरकार इस पूरी घटना की तोह में जाएगा यहादसा है या साजिस यहाभी हम इसकी तोह में जाकर के इसको देखेंगे इस प्रकार की घटना पर पीडितों की प्रती संबेदना ब्यक्त करने की वजाए राजनीती करना यत्यन तो दुरभाग्यपूर्ण है और निंदनी अभी